साइकिलोजी के अनुसार हम उन लोगों की ओर अधिक आकरशित होते हैं जिनकी आखे बड़ी और चमकदार होती हैं मनोविज्ञान कहता है कि जो लोग आलसी होते हैं वो अत्यदिक बुद्धिमान होते हैं क्योंकि आलसी लोग किसी भी काम को करने के आसान तरीके खोज लिते हैं साइकेलोजी कहता है कि जिन लोगों को रात में डर लगता है उन्हें सफेद चादर ओड कर नहीं सोना चाहिए क्योंकि इससे दराबने सपने आ सकते हैं एक साइकेलोजी कल लिसर्च में पाया गया है जो लोग खुद की इजट नहीं करते असल में वही लोग दूसरों को अपमानित करने के मोके तलाशते रहते हैं साइकेलोजी कहती है कि जब आप दुखी होते हैं या रोते हैं तो आपको उस वक्त उसी इंसान का चहरा याद आता है जिसे आप सबसे अधिक प्यार करते हैं मनोविग्यान के अनुसार अगर आप खुश मिजाज और पोजिटिव लोगों के साथ रहते हैं तो आप भी उनी लोगों की तरह बन जाते हैं एक साइकलोजिकल लिसर्च में पाया गया है अधिक सफल और अमीर लोगों को ही ये दुनिया अधिक समझदार और इमानदार मानती है साइकलोजिक कहती है कि जिन चीजों से आप सबसे ज़्यादा डरते हैं अक्सर उनी चीजों को करने से आप सबसे ज़्यादा खुश भी होते हैं एक साइकलोजिकल लिसर्च में पाया गया है यदि आप खुद से प्यार नहीं करते हैं तो आप हमेशा उनी लोगों के पीछे भागते रहोगे जो आप से प्यार नहीं करते हैं मनोविज्ञान कहता है कि जो महिलाएं उच आईक्यू वाली होती हैं वे अधिक सिंगल रहती हैं क्योंकि ऐसी महिलाएं गलत आदमी के साथ रहने के बजाए अकेले रहना पसंद करती हैं एक साइक्यलोजिकल लिसर्च के अनुसार जितना आप खुश होंगे उतना ही कम आपको नीन की जरुत होगी इसके बीपरित जो लोग पुदास होते हैं उनको सबसे ज़्यादा नीन आती है साइक्यलोजिक अनुसार जब कोई इनसान आपको दिल से याद करता है या आप किसी इनसान के दिमाग में 24 गंटे रहते हो या वो इनसान हर पल आपके बारे में सोचता रहता है तो आपको ये तीन संकेत जरुर मिलेंगे पहला संकेत आपको रात को सोते समय बेचैनी होगी दूसरा संकेत आप अपने आप ही इमोशनल हो जाओगे और तीसरा संकेत वो इनसान आपको आपके सपने में चरुर दिखाई देगा अगर आपको भी ये तीन संकेत मिल रहे हैं तो ये इस बात का इशारा है कि वो इंसान उस वक्त आपको दिल से याद कर रहा है लेकिन वो इंसान चाहा कर भी आप से बात नहीं कर पाएगा तो अगर आप भी मेरी इस बात से एगरी हैं तो कमेंट में एगरी जरूर लिखना और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करना मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई